हर्याना सिवल मेडिकल सर्विसेज एस्टूशन के अपील पर हुई सरकारी डॉक्टरों की हर्ताल तो दो दिन बाद खत्म हो गई है लेकिन नेशनल हेल्थ मेशन एनचम के करमचारी अभी भी हर्ताल पर हैं इसी कड़ में शनिवार को यमननगर के सिवल हॉस्पिटल के प्रांगण के बाहर एनचम करमियों ने धर्ना प्रजशन किया और सरकार के खलाफ जम करना रवाजी की इनका क्याना था कि वे अपनी मागों को लेकर कई बार सरकार तक अपनी आवाज पहुचा चुके हैं लेकिन सरकार का रवया ठीक नहीं है सरकार उनकी मांगे मानने के मूड में नहीं लग रही कर्मचार ने बताये कि अभी दोस्तों वार तक इन्होंने फर्टाल करने का नर्नेरिया है लेकिन अगर सरकार उनकी मांगे नहीं मानती है तो यह हर्टाल अनिश्चित कालीन कर भी जाएगी सरकार के जो बार-बार वादे करने के बाद भी नहीं किया जा रहा इसमें आर्टेस के ड्रावरों का अलाउंस भी था करमचारी कहीं ना कहीं एक तरह से सरकार चारी है कि यह हैरी खा के मर जाहें इससे अच्छा तो पैसे ना देने पड़े यह सरकार की मन्शा हो रही आज की रेट में इसलिए में अड़ताल पर जाना पड़ा हड़ताल सोमवार तक की हमवेट करेंगे सोमवार तक अगर अर्टाल में कुछ नहीं निकल के आता तो अड़ताल अनिश्चित का लिन हो जाएगी यम्ना अगर के कल 482 करमचारी श्ट्राइक पे थे आज उसमें करमचारियों में बड़ा उत्री हुई है आर्टियस के सभी साथी मारे साथ आज जो सक्रिया साथी आर्टियस के आप पहुंच चुके हैं आज कुछ कम आये हैं थोड़े और कल जादा बढ़ जाएंगे लेकिन आर्टियस हम करताल से अस्पितालों में कई सेवाएं पर भावित रही हैं जिससे मरीजों और उनके कामिदारों को परिशानियों का सामना करना पड़ा बहरहार देखना होगा कि सरकार आफिर कब तक इनकी मांगर को सुनती है पंजाब के से टीवी के लिए यम्रानगर से कुल तबहार जाँ सकती हो